रे राम बड़ी गर्मी है पुस्कर में रे राम जे अरे जे हाँ जे रुमाल तो जोटू का है मारे पास ही रहे क्यों क्यों एक और रुमाल हमारे छोटूसा के लिए रे अपने छोटूसा के लिए ना है जे तो मारे लिए ठरा कुन सा चाहने वाला आ गया संतुर जरा दिखा दो मने जलन हो रही है कौन यो रे बुडापो ना माथे पर नाच रहे हो जलो मना वो छोरो ना आपने वेद की उमर को हो मारे हाथ चिपचिपा रहे थे मारे हाथ में पकड़ा गयो और के अच्छा संतुर इस पर तुझे भी लिका गुआ है तो के होई इसका मतलब उसका नाम हमारे वेद की नामराशी से मिलता हुआ होगा अच्छा आपका हॉल्टिकेट मेरा हॉल्टिकेट हॉल्टिकेट पिल गया हाँ, थांक्यू, अरण भ्या, थांक्यू छोटू अप्टी भाभी सा, मैं अश्मीर में था तो भाभू ने मुझे बताया, इसका हॉल टिकेट कुम हो गया है मैंने बोर्ड ओपिस में जाके डुप्टिकेट कॉपी बन वाई तो ममा, अप्टी आप टेंशिंग मत लो, मेरा हॉल टिकेट मिल गया थांक्यू सो मच छोटू अज तुमने परीक की बहुत बड़ी हल्प किये मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा है कि मैंने नहीं अप्टी पीटी का हॉल टिकेट कहां रख दिया हर चगाट टूम लिया पर मा, मिल गया ना, क्यों चिंता कर रही हूँ पोटू, तो मुझे पता तो दिया हो तो मैं जा के लिया था हॉल टेकेट अज महिर से इतना तो करी सकता ना आपनी परी के लिए अगर आप तेरे लिए हॉल टेकेट लाते ना तो मैं एग्जाम देने जाती ही नहीं आरेंड बिया मुझे सच्छा प्यार करते इसलिए उन्हें कहने की जरूत ही नहीं पड़ी इनफेक्ट इसकल का हर मेंबर मुझे आप ते ज्यादा कैर करता है मोहित बिया, वो प्रॉब्म क्या तरी हाँ प्रॉब्म क्या तरी, समझता के तो अपने अपको मेरी बेटी के सामने मुझे नीचा देखाना चाता बोहित तो यह आप क्या किया रहे? मैंने क्या किया? मोहित, मोहित चाहे, क्या बच्चक दर नट रहा हूँ क्या हो? इसे पूछे ना भाई साब तो मैं अजमेर में था तो परी का हॉल टिकेट ले आया परी भी मेरी परिवार का हिस्ता है कौनसे परिवार की बात कर रहा तुँ है? यह पेकार का सालो से रिस्ता जोड़के बैठा है यह मत भूल, एक नौकर था तू और आज भी नौकर ही है इससे जादा कोई रिस्ता निया दरहा इस गर में वहित अल्तु की रिस्ता जोड़ रहा इस परिवार से वहित तो शांत हो जाओ क्या गलत का भी है मैंने? नहीं है क्या नौकरिए आपके लाड पयार ने बिगाड़के रखा इसे ये खलो की तरह घूमता है मुफ्त की रोटियां तोड़ता ये मैं मुफ्त की रोटिया नहीं तोड़ता मोहित भईया मैं अपना कर्चप खुद उठाता हूँ और आप चाहे जो रिष्टा जोड़ दो और ये परिवार मैं में अपनों से बढ़का रहें और कुछ रिष्टे साबित नहीं की जाते सब जानते हैं कि कौन क्या करता है आप ये जो रोज सुबार इस्तरी कड़े कपड़े पहनते हैं ना इस दिर्फ मेरे सूरज भाइसा के वज़े से आए तोटू तोटू जालो अपने लाडले को बहुत उचल रहा आजकल मुझे बिल्कुल बर्दाश्ट निये कोई भी मेरे और मेरे परिवार के मामने में दखल दे ठीक है मोई तो शांत हो याट बस आप परशान मत हो ये आप कर आपके लाडले के बीच में जो भी समस्या है वो बहुत चल तूर हो जाएगी हाँ अब देख लेना सब ठीक हो जाएगा पहली की तरह सुराजीब आपने मुझे कहा था ना कि बच्चों को हैंडल करना कोई बड़ी बात नहीं कि ने लिए लिए बहुत पुश्किल है तेरी मदद कीजे ना ओ, अंदय जी यह बहुत ही आसान से चीज़ है अब जैसे किसे इंसान को बड़ा होने में मदद की जा सकती है लेकिन बच्चा बनने में नहीं पहली बात तो यह है कि अगर हमें उनको समझाना है या पिर समझना है ना तो उनके साथ बच्चे बन जाओ अभी जैसे मैं वेद के साथ एकी टब में पैट डालके बैठा हुआ था ऐसे और दूसरी बाग यो चुटीं मोडे जखड़े होते है शिकाइटी होती है जिए तो वहीं पर होता न जहांपे प्यार होते है जहांपे उम्मीध होती है बच्चों अदिलना बना साफ होता है उनको हमेशा अपने बादना सिशीदे शहप्द में बहुननी आती है ना कि वो चास्टी में लपेट के लपसों का हेर पेड़ करके उनको बोलना आता है, हमें उनकी बात को गुस्ता नहीं करना अच्छी है, जरूरत है तो सिर्फ और सिर्फ उनके कहे को, उनकी नाराज़गी को समझने की और उनके दिल की बात जानने की, और आप ऐसा करेंगे तो देख लेना, तो देख लेना, फिर आपको उनकी कहीं ना कहीं कोई भी बात इतनी बुरे नहीं लगे, अब ये, ये मोहित की बात ले लो, मोहित और मैं बच्पन से एक-दोस्य के साथ बड़े हुए, हम भाई-भाई हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ा ऐसी हैं जो मैं म अब भी होता है कि बच्चों के कुछ सवालों का जवाब हमारे पास नहीं होता है, मोहित की बात से याद आया, मोहित और छोटू का जखड़ा हो गया, अब छोटू क्या, उस से होगे चला गया अपने दोस्के घर पे, लेकि मुझे पता है, भागता भागता भापिस आए अब भागता है, मुझे गलती होगी, पड़ा हो गया है, लेकिन अगल, अगल उसको अभी तक नहीं है, बच्चे का बच्चे ही हो, आप परेशान नहीं, और वैसे भी आप कौन सी अकेली है, यहो ना आप होजादा, हम्, जरा और सोच के बता संतोष, किये जनम दिन बताय याद है न जी, तीन दिन बात का तो बताया था, नाम भी वह से ही सुरू हो रहे, जनम दिन दिन वही, और हां, उस चोरे में न, हमारे को संधिया बीननी के चलत दिखाई दे रही थी, क्ये बात कर रही है, हमारे को कह रहे हैं तो, कि कच्रा न, कच्रा पेटी में डाले, अ यह को भासन देगे हो मारे को, यह बता, वो दिखने में कैसा है, दिखने में तो एक दब मासूम सु चहर हो तो उसको, बड़ी सलिके की बाता कर रहे हो तो, अच्छा, और हां, अंगरीची में किटर पिटर कर रहे हो तो, उस बात तो मारे पल ले ना पड़ी, फेर भी, मै मैं तो बस आई आई सुनती जारी थी, बोट मीठो बोल रहे थो वो, इतनी सारी बाते मिलना, कोई संजोग ना हो रहे है, संतोस, मने तो ऐसा लगे है, कि कहीं वो हमारा वन्स तो नहीं, तू कुछ भी बोल, संतोस, मैं भी सूरसंधिया मिन्नी ने बता कर आता हूँ, हाँ कितने खुछ होंगे हूँ, अरे छी साल से अपने छोरे का जेराना है देखा हूँ, हाँ, आभी आता हूँ, हाँ, रुकाँ जी रुकाँ, क्ये, नाना, अजी, अंकुर जी और अंकिता जी कठे रहे है, आपाने पतो को नहीं, अगर वो हमारा बंस ना हुआ, तो सूरसंध कितने चोट लगेगी, यहां की जूटी उमीद ना जगाओ जी, थोड़ा रुक जाओ, जे भी ठीक है, एक काम करा, क्ये, आपाना, वो वहीं जाकर, उस जोरे को पतो निकाल लिया, पर उसके घरा चला जाओ, ये तुने बिलकुर सही कहा से, जो वो हमारा, वन्स होगा, तो समझ, थाकर जी की कुरपा होगे हम पर, सुन जी, अगर कुछ साचे आपनों वन्स होयो न, तो मैं सीधा उसे ने खाला लेकर आऊंगी, जी, जी, भले यांकर जी, अंगीता जी, कुछ भी सोचे, सीधा लिया करके, संध्या बिनिनी की कोदी में थे दियो और हां, दोनों भायों की जनम दिन साथ मनाएंगे, बल्कुल, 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 बल्कुल. आप लोग आज तक मुझसे जूट बोलते आएं संध्याबूव और फुफाजी ने मेरी खुश्य के खाते आप दोनों की खुश्य के खाते हमें वन्शॉपा था उन्होंने तो छे साल पहली साबित कर दिया था कि वो अंसे कितना प्यार करते हैं और हमने बतले में क्या थियो हाँ यही नसलमन को गलत दिखाने के आप लग जूट पर जूट बोलते आएं तक ही मैं उनसे नफरत करूँ लिकिन आज सच जानने के बाद मुझे पता लग रहे कि मैं कितनी गलत थी क्यों मॉम क्यों जवाब दीजे मुझे रोख जो अंकिता मैं जवाब दूँगा इसे जूट भी मैंने बोला था ना तो कारण भी मैं ही पताऊंगा हाँ मैंने जूट बोलेते संध्या बोग के बारे और मैंने ही तुम्हारी कोई भी चिठ्थी संध्या तक नहीं पहुशने थी अरे क्यों पापा वह अपनी बेहन के साथ ऐसा करता है मैं तो वानिश के साथ ऐसे करने के बार में सोच भी नहीं सकती क्या भाई बेहन कर रिष्टा इतना इतना कच्छा होता है ऐसा जूटा होता है पापा सुमेЗ के साथ जिम्मेदारियां रिश्टे बदल देती हैं, बीटा. अपनी बेहन से रिश्टा तोड़ना मेरे लिए असान नहीं था. बिलकुल भी असान नहीं था मेरे लिए. मैंने ये सब अपने बच्चों के लिये किया. तुम्हारे लिए किया पुर्पुन वंच के लिए किया जब वंच किटनेप हुआ था तो तुम्हारी तपेद बहुत बिगड़ गई थी और एक तरफ तू थी जिसकी जान जो है वो बंच मैट की हुई थी और दूसरी तरफ वो राठी परिवार कहीं मेरे बच्चों को मुझसे न जीन ले इसी डर के कारण मैंने अपनी बहन से विष्टा दोड़ दिया और तुम्हे और अपने पूरे बरिवार को लेके प्राठी बरिवार से बहुत मीलों को सो दोड़ चला गया जो फैसला मैंने तुम्हारे लिए और वंच के लिया था उसा ही लिया था और इसलिए आज भी एद अपनी सिंदिकी में खुश है और अर फुफाच अपनी सिंदिकी में खुश है पर पू और फुफाजी वो तो छे साल से अधूरे है ना वो और फुफाची के लिए एक बार वंच को उन से मिला थे तो क्या आपर आई है बापा नहीं समझदार तुम हुए हो बुल-बुल वंच नहीं मैं वंच की भलाई के लिए अपना फैसला कभी नहीं बदल सकता और मैं नहीं उन्हें कभी मिलने दूंगा कभी कभी प्यार भी जहर बन जाता है बुल-बुल और अगर वंच को सच्चाई के पता चला तो वो उन बुलजियों रिष्टों को कभी नहीं समझ पाएगा बुल-बुल वो अभोध है वो बच्चा है वो यह नहीं समझ पाएगा कि छे साल पहले हमने ऐसा फैसला क्यों लिया अगर वो उस परिवार से फिर से रिष्टा जोडता है बला है मेरे बेटे के रूप में ही सही अगर आज गलत नहीं तो पर्सो कभी नाकभी तो सचाई उसके सामने आएगी तब वो बिखर आव जाए मफ नहीं बरदाश्कर पाएगा हो और मैं मैं अपने बेटे को तरपता हो नहीं नहीं देख सकता अब हाज के बाद हम इस बारे में बात नहीं करेंगे और लग्ट प्लीज जवा जब प्लीज़ झाल, प्रादार पाल मेरी पापा मेरा बर्थेड़े बहुत ही आपनी इन जगह मनाने वाले है तुम साब पक्का आनों 21 को मेरे बर्थेपर, ओके? वांच और मेरा बर्थेड पर है तुम दोनों बाई-बाई तो नहीं हो चुप वांच फिर अब भाई नहीं मेरे पास बहुत अच्छे दो बाई अल्रडी हैं हाँ तेरी जैसा भाई मुझे चाहिए भी नहीं मेरे पास मेरे खर पर एक बहुत अच्छी बैन है तू भी अपना बार थेड़े सेलिप्रेट करने वाला है पर मनाऊंगा नहीं क्या मैं हर साल अपनी सारी फैमिली के साथ मनाः और एकदम मस्वाला हां क्यक्त पापा को तो पत था इस बादे कब आने वाला है इसका बादे कुछ स्पेशल होता होगा या स्पेशल इसके पापा ने कीजी को इनवाइट कीया है Smells तेरी फेमली में तो तेरे बर्थेडे के लिए कोई जगा और बूक ही ही नहीं होगी वेद को तो कोई जगे बूक करने की जरूर आती नहीं है उसके पापा का दो खुद ही अखने है ना? सूरज होटल ता। सूरज होटल तो कितना बड़ा और मस्त है वहाँ तो बड़े पाटी का मज़ा आ जाएगा मता है, वहाँ पे स्पेशल माजिक और एंटेतेमेंट छोज भी होते है वेज, तू हमें बुलाएगा न अपने बड़े पाटी में, हम सब आएंगे अरे, तो क्या फर तुम लोग, मेरी बड़े पाटी में नहीं आओगे मैं तो वेज की बड़े पाटी में जाऊंगा हाँ, मैं भी, वेज मेरा क्लोस टेंडर ना हाँ, हम सब तेरी पाटी पाटी में आएंगे सुरेज अटे, मैं मैं आओगा पापा ने आपको IPS ऑफिसर बनाया, इमली चाची को पाररत दिलवाया, विक्रम चाची को दुकान, सबकी हल्पकी, पर फिर खुद कुछ बड़े साथ भी क्यों नहीं बने तुमने सही कावेद, उस उरग जिस इस पारें बात के रुके इसा क्या करें हो, जिसे अब जिन्दगी में उनकी भी तरख्य हो सके बहुत अच्छे इंसान तो है वो, और सोचना ये है, कि वो ऐसा क्या करें की बहुर बड़े कैसे बन सके आपके मनोरंजन पर अब नहीं लगीगा कोई ब्रेग स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सबस्क्राइब करें स्टापलस यूटूब पेज को आपके स्टापलस के बहतरीन शोज वो, और सबस्क्राइब करें